सब्सक्राइब करेंगे इससे पहले आपको कुछ चीजी जो हमने बता चके हैं उसे के बारे में पहले एक्स्प्लेंड करें आपसे कि 2x-1 इस तरह के जो सॉल्यूशन होंगे इसमें 2x एक्वरीवल है जिसका वाण हमने निकालना है यह हमारा वान पर निकाल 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 है तो इस तरह में हमारा वन वेरिएवलेवल जी से पॉल्लनमल के में भी पहले पढ़ चुके है कि उसका में इसमें जो देख रहे एक प्लस तो उसके लिए डिफाइन किया जाएगा अगर वाइक के वैलु रखते हैं उसके लिए इस तरह से मेनी सॉलिशन इसके हो जाएं जैसे एक्जामपल हम अगर रखें कि एक्स इक्वल टू नाइट तो वाइक्वल टू इस तरह से आप बहु सारे चाहिए तो इसका इंफिनिटी मीनी सॉलिशन इसके आप क्या कर सकते हैं रिजॉल कर सकते हैं निकाल सकते हैं ना नेक्स्ट अब इसमें हम लोग है कि टू सॉल्व टू अनों इस तरह की जो एक्वेशन अगर दो एक्वेशन आपको दिये रहेंगे जो की हमें इस चैप्टर में इसी से रिलेटेड हमें पूरा डिसकस करना है ठीक है इसमें हम लोग पेर आफ लीनियर एक्वेशन ऑफ टू वेरिवल्स एक जानके अगर उसमें एक दूसरे के लाइन पहले जाएगा तो वह सब अलग लग कंडिशन है वह हम आपको इसके वी नेक्ष्ट वीडियो में आपको डिसकस करेंगे आलजेबरिक मैथड में जैसे आप जानके रखे कि इस तरह से जो फॉर्म होता है जेनल इसमें याद रखे है कि a1 x plus b1 y equal to c1 यानी a1 b1 c1 that is the real number and a2 b2 c2 is the real number x के पावर 1 y के पावर 1 यह दो linear equation pair of linear equation इसलिए कहा गया जैसे एक example हम आपको यहां लिखे हुए है कि 3x plus 2y equal to 7 तो 3x plus 2y equal to 7 को अगर हम चाहें तो 7 यह जो इधर है इधर भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत इससे नहीं है इसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा यही same to same चीज इधर भी आपके एक और पेर बढ़ाने के लिए 7x minus 3y equal to 8 है यह 7x minus 3y minus 8 equal to 0 ठीक है अब हम लोग जो फर्दर इससे जो दो equation है इसी linear equation पर हम सारे वीडियो को explain करेंगे इसमें जितने topics दिये हैं बस इसी से आपका equation आपको पहले पता चल जाए कि कौन आपका equation सही है या गलत है जिसमे equation सही होता उसको हम लोग consistent करते हैं और जहाँ equation सही नहीं रहेगा उसको हम लोग inconsistent कहेंगे याद रखेगा जहां सही हुआ उसको consistent और जहां नहीं सही हुआ inconsistent कराएगा अब इस पर हम लोग आते हैं जैसे support एक प्लस y equal to 3 दिया हुआ है तो अगर हम 3 से इसमें दोनों तरफ multiply कर दें तो 3x plus 3y equal to क्या लिखेंगे 9 ओके तो यहा तो इस तरह सी जो हमारा दिया है तो सारे हमारी क्या होगे तो यह जो इक्वेशन होगा consistent का मतलब इतना समझ के रखें कि समिक्रंग जो दिया हुआ जो दिया हुआ हमारा क्या होगा सही होगा consistent का मतलब यह हुआ तो आगर यह देखो अगर एक्स प्लस y equal to 3 है अगर 3 कॉमा ले तो दोनों एक्वेशन सेम हो गया तो यह प्रोपर्टित फिर किस पर आगया जो यह अभी हमने बताया कि इसका इसी लिए कोगि दोनों का है इक्वेम संद्धेशन हो जाएं अब इस में दोनों रेशियों की बात करें तो डीएवन प्राइटी स्क्वेशन करके यहां एवन बाई एक्स्वेशन करके देखें एक्वेशन इसको एक चीज और जानके क्याकर सब्सक्राइब है इसमें अगर हम 3 से मल्टिप्लाइ कर दे तो 3x plus 3y equal to 12 इधर तो दिया ही है 3x plus 3y equal to 17 3x plus 3y equal to 17 अगर दोने एक्वेशन को हम सब्सक्राइब कर दे तो एक्वेशन ही डेंड हो जाएगा इक्वेशन ही हमारा गलत हो जाएगा इसलिए जो wrong information का मतलब है यह इसी से indicate है कि अगर हम equation यहाँ पर यह सारे a1 by a2 equal to b1 by b2 दे दिया है तो यह inconsistent equation हो गया है जो की हमारे equation क्या हो रहा है गलत हो रहा है now next if x plus y equal to 4x minus y equal to 1 यहाँ हम लोग consider कर सकते हैं कि a1 by a2 और b1 by b2 यहाँ पर a1 by a2 की बात अगर करें तो 1 by 1 और equal to 1 by minus 1 तो यह दोनों अमारा ब्राबर नहीं है यानि ब्राबर नहीं होने का मतलब है कि c1 by c2 यहाँ पर equal नहीं है यहाँ के हम लोग को जब unique solution की बात होगी तो यह condition हमेंसा याद रखिए कि a1 by a2 is not equal to b1 by b2 और इसका हमेशा जो होगा यूनिक solution होगा और यह equation satisfy होगा इसको हम लोग consistent equation कहेंगे अब इससे कुछ example आपको एक दो तीन इक्वेशन सब्सक्राइब के सामने रखें जिसको हम लोग फर्दर इसकी information से रिलेटेड जो है इसको चेक करेंगे और इसका पता करेंगे क्या इक्वेशन आपको consistent है और क्या उसका solution हो रहा है तो पहला question को अगर हम ध्यान दें यहाँ पर a1 a1 equal to 3 a2 equal to किस question को देखा जा रहा a1 equal to 3 a2 equal to 2 b1 equal to 2 b2 equal to minus 3 c1 equal to 5 and c2 equal to 7 तो आगर हम a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 यह दोनों की ratios को अगर देखे तो a1 by a2 equal to 3 by 2 b1 by b2 equal to 2 by minus 3 and c1 by c2 equal to 5 by 7 तो आगर हम इस चीज को देखे तो यह दोनों बरावन नहीं है यह भी बरावन इसके नहीं हो रहा है c1 by c2 is not equal to यह सब कोई बरावन नहीं इसका मतलब होगे कि a1 by a2 is not equal to b1 by b2 इस condition में आपको याद होगा कि इसके लिए अबने बताया था यह चीज तो इसमें अगर यह चीज बताया था इसका मतलब equation हमारा क्या है consistent है consistent of equation and unique solution यह हमारा result हो गया कि लंब जाना होगे क्या है कहां रखती हो कपड़ा कि नौन नेक्स्ट कुश्चन टू टू की बात करें तो यहां पर आप करते हैं टू एक्स माइनस तरी क्वाई इक्वाई इक्वाल टू टू एट पूर एक्स माइनस 3 and b2 equal to minus 6 and c1 equal to 8 c2 equal to 9 a1 by a2 2 by 4 equal to minus 3 by minus 6 यह दोनों कट गया यानि यहां पर आपका जो आ रहा है a1 by a2 is equal to b1 by b2 और c1 by c2 यह आप देख रहे हैं कि दोनों हमारा ब्रावन नहीं है यह जो हमारे पास आगे यह हमारा वार्ण कखरके रखा है यहां उपर के साइड में जिस देख रहे हैं इसमें क्या बताता है कि रोंग information और inconsistent यानि जो दिया गया है हो हमारा सही नहीं ही है वह हमारा वैलिड नहीं है इसी के लिए आपको inconsistent कहा जाता है जो solution नो सब्सक्राइब अरप थर्ड नंबर, थर्ड नंबर में याद रखे कि यहां 5x-3y equal to 11, 10x plus 6y equal to 22, तो अकर हम compare करें, a1 by a2, a1 5, a2, a2 equal to 10, b1 equal to minus 3 and b2 equal to 6, तो इसको compare करें, 5 by 10 equal to minus 3 by 6, equal to 1, 11 by 22, 11 by 22, 5 to the 10, 1 by 2 ratio, यहां पर आपका होगे, minus 1 by 2 and c1 by c2 equal to 1 by 2, तो यह condition में आप देख रहे हैं, कि a1 by a2 is not equal to b1 by b2 is, b1 by b2 is not equal to c1 by c2, तो यहां पर a1 by a2 equal to यह है, लेकिन a1 is not equal to b1 by b2, that means the equation is consistent and there is, this is unique solution, unique solution and equations are consistent, okay, thank you, next video lecture to be continued.